Hello everyone, welcome back to another video of HP TET series. HP LT TET और नॉन मेडिकल टेट 24 नवंबर 2024 को कंडक्ट करवाया जाएगा, जिसमें 30 क्वेश्चन GENERAL AWARENESS के पूछे जाते हैं। सो इस वीडियो में हम GENERAL AWARENESS के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर वॉर मेमोरियल स्थित है? वॉर मेमोरियल है धर्मशाला में। ऑप्शन सी ए करेक्ट होगा, धर्मशाला में। अगला क्वेश्चन है, हिमाचल में पंचायती राज अधिनियम कब वापस किया गया? When was Panchayati Raj Act withdrawn in Himachal? Panchayati Raj Act, Panchayati Raj अधिनियम कब वापस किया गया था? 1968 ईस्वी में। 1968 में पंचायती राज अधिनियम हिमाचल प्रदेश में वापस लिया गया था। ऑप्शन सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, यह नारा किसने दिया? सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, ये नारा दिया था राम प्रसाद बिस्मिल ने। ये एक क्रांतिकारी थे। ऑप्शन डी करेक्ट होगा, राम प्रसाद बिस्मिल। अगला क्वेश्चन है, पोरी मेला हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मनाया जाता है? पोरी मेला हिमाचल प्रदेश के लाहौल स्पीति में मनाया जाता है। ऑप्शन डी करेक्ट होगा, लाहौल स्पीति। अगला क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में पर्यटक निगम की स्थापना कब हुई थी? When was tourism corporation established in Himachal Pradesh? पर्यटन निगम की स्थापना हुई थी हिमाचल प्रदेश में 1972 को, 1972 को पर्यटन निगम की स्थापना हुई थी। अगला क्वेश्चन है, सांगला घाटी को इसमें से किस नाम से जाना जाता है? सांगला घाटी को बसपा घाटी के नाम से भी जाना जाता है। ऑप्शन सी करेक्ट होगा, बसपा घाटी। अगला क्वेश्चन है, बिहू नृत्य भारत के किस राज्य से संबंधित है? बिहू नृत्य असम का है। ऑप्शन सी करेक्ट होगा, असम राज्य में मनाया जाता है बिहू नृत्य। बिहू डांस असम का है। ओके, अगला क्वेश्चन है, भारत ने श्रीलंका से शांति सेना को कब वापस बुला लिया था? When India called back peace keeping force from Sri Lanka? 1987 को, 1987 को भारत ने श्रीलंका से शांति सेना को वापस बुला लिया गया था 1987 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, 1 नवंबर 1978 को हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी? ये यहाँ से एक तो आपको ये याद रखना है कि कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना हिमाचल प्रदेश में 1978 ईस्वी को हुई थी। 1 नवंबर 1978 को कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी। एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी की स्थापना हुई थी। एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी हिमाचल प्रदेश में है, पालमपुर में। ऑप्शन डी करेक्ट होगा, पालमपुर। यहाँ से एक और क्वेश्चन बनता है कि वाइस चांसलर कौन थे? फर्स्ट वाइस चांसलर कौन थे एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के? एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के पहले वाइस चांसलर थे डॉक्टर हेतराम कालिया। हेतराम कालिया। अगला क्वेश्चन है, पनामा नहर किन दो महासागरों को जोड़ती है? Panama canal connects which two oceans? Panama canal Pacific Ocean और अटलांटिक ओशियन को जोड़ती है। प्रशांत महासागर और अटलांटिक महासागर को जोड़ती है पनामा नहर। ऑप्शन डी करेक्ट है।
अगला क्वेश्चन है, पश्मीना ऊन किससे प्राप्त की जाती है? Pashmina wool is obtained from, pashmina ऊन बकरी से प्राप्त की जाती है। ऑप्शन ए करेक्ट होगा, गोट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा राज्य अपने प्रसिद्ध बैकवाटर्स के लिए जाना जाता है? बैकवाटर्स के लिए जो स्टेट जाना जाता है वो है केरला। केरल स्टेट जाना जाता है बैकवाटर्स के लिए। अगला क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री सेवा संकल्प हेल्पलाइन नंबर क्या है? मुख्यमंत्री सेवा संकल्प हेल्पलाइन नंबर है ग्यारह सौ। ऑप्शन बी करेक्ट होगा, ग्यारह सौ, हिमाचल प्रदेश का। ओके, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में राज्य विश्वविद्यालय 2022 में खोला गया? तो 2022 में मंडी में यूनिवर्सिटी खोली गई थी, सरदार वल्लभ भाई पटेल यूनिवर्सिटी। ओके, सरदार वल्लभ भाई पटेल यूनिवर्सिटी, जिसे एसपीयू यूनिवर्सिटी के नाम से जाना जाता है। पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? पर्यावरण दिवस मनाया जाता है पाँच जून को। अगला क्वेश्चन है, भाखड़ा बांध किस वर्ष बनाया गया? भाखड़ा बांध बनकर तैयार हुआ था उन्नीस सौ तिरसठ को। ऑप्शन ए करेक्ट होगा, उन्नीस सौ तिरसठ। भाखड़ा बांध बना है सतलुज नदी पे। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है, ऑस्ट्रेलिया की राजधानी the capital of Australia is, Australia की कैपिटल है कैनबरा। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा में किसी विधेयक को धन विधेयक के रूप में कौन प्रमाणित करता है? लोकसभा में धन विधेयक को प्रमाणित करता है लोकसभा अध्यक्ष। ऑप्शन बी करेक्ट होगा। लोकसभा अध्यक्ष के पास ये पावर होती है, लोकसभा स्पीकर के पास, कि कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, ये प्रमाणित करता है। ओके, सर्टिफाई करता है। धन विधेयक को केवल लोकसभा में ही इंट्रोड्यूस किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, आनंद मठ के लेखक का नाम है। आनंद मठ के लेखक हैं बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय। अगला क्वेश्चन है, कुल्लू जिले में हडिम्बा देवी की याद में कौन सा उत्सव मनाया जाता है? कुल्लू जिले में हडिम्बा देवी की याद में ढुंगरी मेला मनाया जाता है। ऑप्शन सी करेक्ट होगा, ढुंगरी मेला। देखिए देवी हडिम्बा का मंदिर है डिस्ट्रिक्ट कुल्लू के मनाली में। हडिम्बा देवी का मंदिर ये बना था पंद्रह सौ तिरपन ईस्वी में। पंद्रह सौ तिरपन ईस्वी में हडिम्बा देवी का मंदिर राजा बहादुर सिंह बहादुर सिंह ने बनाया था, राजा बहादुर सिंह। ओके, अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय किसान दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय किसान दिवस नेशनल फार्मर्स डे मनाया जाता है तेईस दिसंबर को, ऑप्शन ए। प्रसिद्ध कहानी उसने कहा था, ये किसने लिखी है? उसने कहा था, ये कहानी लिखी है चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, प्रीवी पर्स की समाप्ति किस वर्ष हुई थी? प्रीवी पर्स की समाप्ति हुई थी 1971 को, उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में।
अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह को भारत की स्वतंत्रता के लिए संघर्ष किसने कहा था? भारत की स्वतंत्रता के लिए संघर्ष ये कहा था वीर सावरकर ने। ऑप्शन बी करेक्ट होगा, वीर सावरकर की स्टेटमेंट थी भारत की स्वतंत्रता का संघर्ष अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह था। हिमाचल प्रदेश के गोविंद सागर वन्य जीव विहार के संरक्षण का भार किसके पास सौंपा गया है? Charge for conserving the Govind Sagar wildlife sanctuary यह है भाखड़ा भाखड़ा मैनेजमेंट कमेटी के पास। ऑप्शन ए करेक्ट होगा, भाखड़ा प्रबंधन समिति को सौंपा गया है। अगला क्वेश्चन है, मानस व काजीरंगा असम वन्य प्राणी अभयारण्य मुख्य रूप से किन प्राणियों के लिए हैं? मानस और काजीरंगा असम वन्य जीव अभयारण्य जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं ये मुख्यतः गैंडा के लिए हैं। ओके, यहाँ पे राइनो के लिए प्रसिद्ध है असम का काजीरंगा और Manas wildlife sanctuaries. Okay, option D correct होगा, गैंडा। अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और बार बार टेट के एग्जामिनेशन में पूछा भी गया है, भारत की स्वतंत्रता के समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन था? Who was the PM of England at the time of independence of India? Clement Attlee यानी लॉर्ड एटली पीएम थे इंग्लैंड के जब भारत आज़ाद हुआ था यानी उन्नीस सौ सैंतालीस के दौरान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय वायुसेना की स्थापना कब हुई थी? When was Indian air force established? Indian air force की स्थापना हुई थी 8 अक्टूबर 1932 को। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, लालूजी नामक जोत हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? देखिए ये अभी जो रिसेंटली टेट हुआ 17 तारीख को, इसमें भी ये क्वेश्चन आया हुआ है। लालूजी नामक जोत हिमाचल प्रदेश के लाहौल स्पीति में है। ऑप्शन बी करेक्ट होगा, Lahaul Spiti. Operation blue star किससे संबंधित है? ऑपरेशन ब्लू स्टार संबंधित है स्वर्ण मंदिर से यानी गोल्डन टेम्पल से। ऑप्शन ए करेक्ट होगा, स्वर्ण मंदिर। अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय शिमला का डिप्टी कमिश्नर कौन था? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय शिमला का डिप्टी कमिश्नर था विलियम हेग। विश्व रक्तदान दिवस वर्ल्ड ब्लड डोनर डे कब मनाया जाता है? World blood donor day celebrate किया जाता है 14 जून को। अगला क्वेश्चन है, भूमध्य रेखा कितने अक्षांश से होकर गुजरती है? भूमध्य रेखा 0 डिग्री अक्षांश से होकर गुजरती है। ऑप्शन ए करेक्ट होगा, 0 डिग्री अक्षांश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिवाजी ने 16 जून उन्नीस सौ सोलह सौ चौहत्तर को ताज ग्रहण करते समय कौन सी उपाधि धारण की थी? तो छत्रपति की उपाधि धारण की थी उन्होंने। लेकिन यहाँ से आपको एक और क्वेश्चन बन सकता है कि शिवाजी ने ताज ग्रहण कब किया था? तो शिवाजी ने ताज ग्रहण किया था 16 जून सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी को। ओके, डेट याद रखें सोलह सौ चौहत्तर, सिक्सटीन सेवेंटी फोर एडी।
अगला क्वेश्चन है, संसद के दोनों सदनों में बैठक के पहले घंटे को क्या कहा जाता है? फर्स्ट आवर जो होता है पार्लियामेंट में उसे कहा जाता है प्रश्नकाल, क्वेश्चन आवर, प्रश्नकाल। अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा पठारी राज्य है। भारत का सबसे बड़ा पठारी राज्य है Madhya Pradesh, option A Madhya Pradesh, biggest plateau state. अगला क्वेश्चन है, भारत में लोकतंत्र इस तथ्य पर आधारित है, democracy in India rests on the fact that, संविधान लिखित है, सही है, यहाँ मूल अधिकार है, बिल्कुल सही है, लोगों को सरकार चुनने और बदलने का अधिकार है, नीति निर्देशक तत्व है, ठीक है। इंपॉर्टेंट तथ्य यह है कि लोगों को सरकार चुनने का और बदलने का अधिकार है इसमें, ऑप्शन सी करेक्ट होगा इसमें। People have right to choose and change the government. अगला क्वेश्चन है, किस फिल्म ने सर्वश्रेष्ठ फिल्म का ऑस्कर पुरस्कार 2024 जीता? ओपेनहाइमर मूवी ने ऑस्कर ऑस्कर अवार्ड जीता बेस्ट फिल्म 2024 का। धामी ट्रेजेडी कब हुई थी ये आपको बताना है कमेंट सेक्शन में। धामी गोलीकांड किस वर्ष हुआ? अगला क्वेश्चन है, झांकी किस जिले का लोक नृत्य है? Jhanki is the folk dance of which district? Jhanki Chamba का है, ऑप्शन डी करेक्ट होगा, चंबा का लोक नृत्य है झांकी। गौरी देवी का टिब्बा चोटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? गौरी देवी का टिब्बा डिस्ट्रिक्ट चंबा में है, ऑप्शन डी करेक्ट होगा, चंबा में है गौरी देवी का टिब्बा पीक। प्रसिद्ध बकरी प्रजनन केंद्र ताल किस जिले में है? बकरी प्रजनन केंद्र ये हमीरपुर में है, हमीरपुर के ताल में है बकरी प्रजनन केंद्र या भेड़ प्रजनन केंद्र, ओके, शिप ब्रीडिंग फार्म। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के अंतर्गत न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति किसके पास है? Power of judicial review under the Indian constitution. Judicial review की पावर हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट दोनों के पास है, ऑप्शन डी करेक्ट होगा, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के पास। जुडिशियल रिव्यू का कंसेप्ट ये भारत इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में लिया गया है यूएसए से, ओके। अगला क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मकोड़ी जोत स्थित है? मकोड़ी जोत है डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में, ऑप्शन ए करेक्ट होगा, कांगड़ा में। अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, हिमाचल प्रदेश में पहले weather Doppler radar, at which place the first weather Doppler radar is established in Himachal Pradesh? Kufri में एस्टेब्लिश किया गया है weather Doppler radar, option A correct होगा। अगला क्वेश्चन है, किस वंश के शासक ने श्रीलंका पर आक्रमण किया था? Name the dynasty of a ruler who attacked Sri Lanka. तो ये थे चोला नरेश जिन्होंने आक्रमण किया था श्रीलंका पे, ऑप्शन डी करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, कांगड़ा जिला कब बना था? When was district Kangra formed? District Kangra की फॉर्मेशन अलग से जो डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा है अब है जो कांगड़ा आधुनिक, वो बना था एक एक सितंबर उन्नीस सौ बहत्तर को। उन्नीस सौ बहत्तर को कांगड़ा की स्थापना हुई थी। देखिए कांगड़ा से अलग हुए थे जिले, एक तो ऊना डिस्ट्रिक्ट हुई थी अलग और दूसरा बना था हमीरपुर। हमीरपुर ऊना टूटकर अलग कांगड़ा जो बना था वो बना था उन्नीस सौ बहत्तर को। ऑप्शन ए करेक्ट होगा। तो उन्नीस सौ बहत्तर को ही ऊना भी बना था और हमीरपुर भी उन्नीस सौ बहत्तर में ही बना था। अगला क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के प्रमुख सेना अध्यक्ष, प्रथम सेना प्रमुख कौन है? हिमाचल प्रदेश से प्रथम सेना प्रमुख, Who was the first army chief from Himachal Pradesh? First army chief from Himachal Pradesh ये हैं general V N Sharma. Option D correct होगा, general V N Sharma. Next question है, निम्न में से किस नदी का आयतन सबसे अधिक है? Which is the largest river in terms of volume? In terms of volume Chenab सबसे ज्यादा है, सबसे ज्यादा पानी चिनाब में है। ऑप्शन ए करेक्ट होगा। अगर लेंथ वाइज बात करें कि सबसे लंबी नदी कौन है हिमाचल प्रदेश की, तो वो है सतलुज रिवर। लेकिन यहाँ पे इन टर्म्स ऑफ वॉल्यूम पूछा है, इन टर्म्स ऑफ वॉल्यूम है चिनाब। चिनाब नदी बनती है चंद्रा, चंद्रा और भागा नदियों से मिलकर, चंद्रा और भागा। चंद्रा और भागा कहाँ मिलती है? तांडी में। अगला क्वेश्चन है, हिमाचल पोलेंड्री नामक किताब का लेखक कौन है? Who is the author of book Himachal Polandry? Himachal Polandry book लिखी है डी एन मजूमदार ने। ऑप्शन सी करेक्ट होगा, डी एन मजूमदार। अगला क्वेश्चन है, भारतीय जनसंघ के संस्थापक कौन थे? Who was the founder of the Bharatiya Jansangh? Bharatiya Jansangh के संस्थापक थे Shyamaji, doctor Shyamaji Prasad Mukherjee. Option C, doctor Shyamaji Prasad Mukherjee was the founder of Bharatiya Jansangh. अगला क्वेश्चन है, कालेकर आयोग स्थापित किया गया था। Kalelkar commission was established in, Kalelkar commission establish किया गया था उन्नीस सौ तिरपन में, जनवरी उन्नीस सौ तिरपन में। ऑप्शन ए करेक्ट होगा। क्वेश्चन फिर से आ गया, ऑपरेशन ब्लू स्टार कब हुआ? ऑपरेशन ब्लू स्टार हुआ था 1984 को, उन्नीस सौ चौरासी को ऑपरेशन ब्लू स्टार हुआ था। ये हुआ था स्वर्ण टेम्पल में, ओके, स्वर्ण मंदिर में, अमृतसर। बोडो समस्या किस राज्य से संबंधित है? Bodo problem is related to, Bodo problem is related to Assam. अगला क्वेश्चन है, हर्षवर्धन की राजधानी का नाम क्या था? What was the name of Harshavardhana's capital? Harshvardhan की राजधानी थी कन्नौज। ऑप्शन ए करेक्ट होगा, कन्नौज। प्लासी का युद्ध किस वर्ष हुआ था? The battle of Plassey was fought in year. Plassey का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन में हुआ था। ऑप्शन ए करेक्ट होगा। सत्रह सौ चौंसठ में कौन सा युद्ध हुआ था? बक्सर का युद्ध। सांची के स्तूप का निर्माण किसने करवाया? अशोक ने। जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर कौन थे? Who was the first Tirthankar of Jains? Rishabhnath was the first Tirthankar of Jains. Option D correct होगा। जैन धर्म में टोटल कितने तीर्थंकर हुए आपको कमेंट सेक्शन में बताना है।
धारा 370 को कब समाप्त किया गया था? When was article 370 370 abrogated? धारा 370 को 5-6 अगस्त 2019 को समाप्त किया गया था। 2019 हो गया ऑप्शन ए। नवनिर्माण आंदोलन किस राज्य से शुरू हुआ? In which state was Navnirman movement started? Gujarat से शुरू हुआ था Navnirman movement. And last question है, तिहत्तरवां संवैधानिक संशोधन किससे संबंधित है? तिहत्तरवां संवैधानिक संशोधन संबंधित है पंचायती राज से। और चौहत्तरवां संविधान संशोधन संबंधित है seventy fourth constitution amendment act related to municipality यानी नगर पालिका, तिहत्तरवां पंचायती राज से। Okay, so that's it. आप हमें फॉलो कर सकते हैं Instagram, Whatsapp और Telegram पे। इनका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप Instagram पे हमें डायरेक्ट मैसेज करके पूछ सकते हो। चैनल अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें जिससे आपको टाइमली नोटिफिकेशन मिलती रहेंगी। अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। Thank you.